पर ग्लोबल टीवी के श्रोताओं और दर्श को देखिए पुरी दुनिया में जो सिचुवेशन बन रही है और साथ ही भारत में जो सिचुवेशन बन रही है कश्वीर फाइल्स रिलीज हो चुकी है और साथ ही साथ रश्या और यूकरेन के बीच जो लड़ाई चल रही है वो आज 20 में दिन में प्रवेश कर चुकी है और साथ ही साथ उत्तरप्रदेश सहित चार और राज्यों के चुनाओं के परिडाम आ चुके हैं इनी तीन मुद् साथ बातचीत करने के लिए राजनीतिक विशेशग्य पॉलिटिकल एक्सपर्ट जो कई सारे मीडिया चैनल पे अपने विचार रखते रहे हैं वो हमारे साथ मौजूद है आपका स्वागत है डॉक्टर अखिलेश विश्रा जी पहला सेग्मेंट हमारा इस पर है कि हम कश कश्मीर फाइल से ही सुदू करते हैं देखिए फिल्म रिलीज हो चुकी है और अभूत पूर्व इसको रेस्पॉंस मिल रहा है और इस पे जैसा कि कहा गया है कि कश्मीरी पंडितों के साथ जो वहां पर 1990 के दशक में हुआ उसको दिखाया गया है जो उन पर अत्याचार ह हुआ जो उनको वहां से पलायन करना पड़ा जो बार्बैरिक किसम के वहां पर नरसंगहार जिसको शब्द इस्तिमाल किया कुछ इसको जीनोसाइड इस्तिमाल कर रहे हैं इसी में एक तबका ये कहता आ रहा है कि ये जो समाज में विद्वैश हेट्रेड की भावना है उस को भी बढ़ा रही है क्योंकि चीजें शांत थी ये दबे हुए घाओं को पुरेदने की भी एक कोशिश है आपको क्या कहता है डाप साब ये गलक चीजे हैं देखे कोई भी फिल्म या तो फैक्ट पे बनती है या फिक्शी सियस होती है अगर ये फिक्शन है तो आपको या किसी को परशान होने की कोई ज़रूरत नहीं आती है माल लीजे कि ये कालपनिक कफा है और इससे भी बहेंकर बहेंकर फिल्मे बनी हुई है जिस पे जिनोसाइड वगरे दिखाया गया है सेकेंड वर्ड वार या डाकुमेंटीज बनी है अगर फैक्ट है तो भी आपको इसको घबडाने की क्या ज़रूरत है अगर फैक्ट है तो फैक्ट को बाहर आना चाहिए इन फैक्ट ये फैक्ट अगर इतने दि पड़े हैं लोग उनके कुछ ऐसे decisions होते हैं उनके कुछ ऐसे सोते हैं कि उस fact को वह बाहर नहीं आने देते हैं जैसे नेता जी की मृत्ति क्यूं ही इस पे जाँ चबी भी चल रही है क्या सही है क्या गलत है अभी तक यह सार वह भौमिक सत्थ जो है बाहर नहीं आया है जिसक पूरी दुनिया ने इस चीज को देखा, कि एक सोतंत्र देश में, सोतंत्र देश के नागरीकों के साथ, सोतंत्र देश के नागरीकों ने ही क्या किया, पहली चीज. दूसरी चीज, विदेशी ताक्ते, इसमें क्या शामिल की, किस तरीके से उनका क्या रोल था, ये चीज भी जो है बहुत जो है बढ़ चाल करके सामने आएगी इंटरनेशनल लेवेल पर यूनेस्कों वगरे में इन सब जगह पर होला मचेगा जैसे फॉरें से भी कई पॉस्ति रिस्पॉंस आने शुरू हो गए तो ऐसी ताक्ते तभी भी नहीं चाहेंगी इंटरनल और एक्स्टरनल लेवेल की ताक्ते कि इस तरीके के स्ट बाहर रहें कि जो चीज उन्हों ने किया है उनकी पूरी राजनी ते उनका पूरा स्वार्थ इसमें खतम हो सकता है जी देखी सिच्वेशन उस दौरान तो आप भी आप भी साक्षी रहे हैं टेलिवीजन न्यूज के माध्यम से अ एक बार अपने एडिटोरियल बॉर्ड की मीटिंग में ये कह दिया था कि आज कश्मीर से कोई समाचार नहीं है ये न्यूज जाए इससे हमें भयावाता का अंदाजा लगता है कि कश्मीर से रोज खबरे आती हैं दूसरी चीज हम सभी जानते हैं वहां जिस तरह से नरसं करनी पड़ती थी एक्स्ट्रीमिस्ट फोर्से से कि कम से कम हमें अपना अनुतिम संसकार कर ले लेकिन एक बयान और आया है को कोलकता में चोटी सी घटा हुई है कि मुस्टिम यूकों ने हॉल के अंदर घुसके तोड़ फोड़ की फिल्म रोके रखती है घंटे ओमर अब आप बात कर रहें अंतरराष्ट्री विरादरी की सही रियक्शन्स आएंगे दूसरी ऐसी कई सारी घटाएं ये भी आपने सही कहा कि उन पर फिल्में बननी चाहिए उस पर आयोज्या का भी जो कार्सेवकों पर गोलिया चली वो भी है नेता जी की मृत्यू है और आप और क्या लगता है जो लोग ये कह रहें जो तब का ये मान रहा और लगबक काफी सारी आवाजे इस फिर्म के खिलाफ आनी शुरू हो गए उसमें कश्मीरी नेता भी हैं और तमाम सारे लोग है कि ये बिल्कुल जो प्रयास चल रहे थे कश्मीरी पंडितों को वहां पर बसान वारुख अब्दुल्ला वगरे उमर अब्दुल्ला वगरे अगर ये बोल रहे थे देखें ये लोग कितने धुरंधर छिलाडी है कितना मास्क करके किसी चीज को करते हैं अच्छा सांती स्थाफित किस कसोटी पे होगी क्या कीमत देके होगी यही कि जिन लोगों ने दस- बिट्टा डार वगरे यह से यह थे यासीन मलिक वगरे जो गूम रहे हैं उनको बचाने के लिए यह चीज हो रही है देखें इन लोगों का शाक्रियाना अंदाज देखिए शांती किस अस्तर पे होनी चाहिए कि तुम मारते जाओ एक पट्टिकुलर धर्म के लोगों को और उन्याय की मांग भी न उठें सत्य दिखाओगे तो फिर नेक्स्ट स्टेप होगा कि उनको कानून के कटगरे में खड़ा किया जाए तो अभी भी यह राजनेतिक रूप से उन्हीं लोगों को जिन लोगों ने हट्ट्याय कि हैं उनको बचाने की बात कर रही हो रहे है यह इनके राजनीत को समझना चाहिए दूसरी जी जो आपने बोली कि भाई बंगाल में देखे एक सिनेमा हॉल में फिल्म को रोक के रखा गया तोड़ फोड़ की गई और आपने और बोला कि अगर कहीं किसी की मृत्यू होती थी हिंदू की तो जो है अनुरोध करना देखे सवाल हिंदू या मुसल्मान का नहीं है सवाल एक ऐसे सिस्टम का है जो जहां पर जरा सा हावी हो जाए किसी भी तरीके से हावी होने की कोसिस करता है और हावी होने के बाद दूसरे सारे लोगों का जीना दूभर कर देता है और अगर वो जीने की इजाजत देता है तो अपने आपको संतुस्त करते हुए, इनकी मनोवृत्ति क्या होती है, कि इनकी जूतिया चाटते रहो, मतलब ऐसे ऐसे घ्रेनित शर्त ही ये लगाते हैं, कि आपको अंतिन संस्कार करना है, तो उसके बाद आप अनुरोध करिए, अकबार में देखे, यही चीज अगर कर दीजिए, तो क्या यह accepted होगा उनके लिए? इतने ग्रिनित, इतने ग्रिनित लोग हैं, अपने मुझ से जो लोग बोल रहे हैं, कि हमने इनकी जो है, इतने लोगों की हत्या की, अपने मुझ से टीवी पर जो बोले हुए हैं, आप नेता हो, मंत्री हो, संत्री हो, आप स् क्यारे हैं, तो आपको कानून का सामना करना चाहिए और करना पड़ेगा आपको, तो अब ये सारी नोटंकी चल रही हैं, कि अब इनको बचाया कैसे जाए, क्योंकि सत्य तो उजागर हो रहा है, जिन्दगी बर उसी मुद्दे पे इन्होंने राजनीत की है, इनकी राजन में उस नरसंगहार में शामिल माना जाना चाहिए, चाहिए वो फारुक अब्दुल्ला हो, चाहिए कोई भी हो, और इनकी पोल खुल रही है, जैसे कलकटा में आप देखिए, ये बात कवल काश्मीर की नहीं है, मैं आपको बता रहा हूं, हर छोटे-छोटे शहरों में किया है, तो किसी की क्या मजाल है कि आप फिल्म रोग दो, तो इसलिए मैं बोलता हूं कि हर शहरों में ये छोटे-छोटे श्री नगर बने हुए है, और इस चीज को समझने की जड़ा है, एक धर्टा उस दौरान हुई थी 1989-1991 के आसपास, एक हाई स्कूल की लैब में कश करने की कोशिश की कई लोगों से पूछा भी था, वो कश्मीरी लड़की काम करती थी एक लैब में, उसका पहरण हुआ, बुलाया गया कॉलेज, अपने स्कूल की आपको वेतन देना है, और अब यहां हानी उतनी नहीं है, इतना संवेदल शील छेत्र नहीं रह गया है, ज पर उसके साथ गैंग रेप और आरा मशीन में उसको काट दिया था, तिरजा टिक को नाम था, हम सभी जानते हैं यह घटा प्रमाडित है, सलमान खुर्षीत ने अपनी किताब में खुद जिकृत है, तो यह विभस घटा, कुछ लोग यह कहते हैं कि इस घटा का एक प्रति रियक्शन्स होने शुरू हो जाएंगे और देश की शान्ती भंग होगी, तो क्या विवेक अगिहोत्री, पल्लवी, जोशी, अनुपम खेर ने अगर एक साठ्थक प्रयास किया, कि सच्चाई सामने लाए, तो क्या वो इससे कॉशर हो जाए या उनको फिल्म पे किसी तरह का रोक लगाना चाहिए, खुद किसी देश की शान्ती भंग होगी, या एक व्रहद परिपेच देखना चाहिए, प्रड़क साब, गिरिजा टिक्कू का जो केस आपने बताया, ये बताता है कि एक पटिकुलर कौम के लोग अपने मतलब को साधने के लिए कितने गिरे अपहरण वहाँ पे दो और बड़े इंपोर्टेंट अपहरण हुए थे, मुफ्ती महबूबा मुफ्ती के और उनके बहन की भी हुई थी, याद है न, इस खरोच आई, जबकि वह 10 दिन, 15 दिन, 20 दिन तक गया थे, और सकुशल वापस आ गए, तो ये धर्म विशेस की जो खरोच भी नहीं आता है, और एक को आरे में चीर दिया जाता है, रही बात शांती की, तो यही शांती की पुझा करते करते तो देश दो भागों में बढ़ गया, महात्मा गांधी से, बड़े शांती के पुझारी तो ये जो लोग अपना मुँ फाल रहे हैं, वो तो नहीं है ना, महात्मा गांधी ने भी शांती की प्रतिस्थापना के लिए ये सब किया था, और उन्होंने इस लेबल पर जाके शांती का पक्ष लिया, कि देश के दो टुकड़े करतों ने कि उन्चांती बनी रहे हैं, तो साहब मैं आपको बताओं, ये चीजे मंजूर नहीं है और कहीं शांती भंग नहीं होगी, अगर शांती भंग होना होता है, देखे मैं बताओं, देश की जो बहुसंखेक जनता है न, वो विस्वास करती है, कानून में, वो सम्विधार में विस्वास करती है, वो न्याय तंत्र में विस्वास करती है, इतने काश्मीरी पंडितो को या वहां के हिंदुओं को मारके भगाया गया किसी में घुलेल तक नहीं उठाई एक पत्थर तक नहीं मारा और आप उनसे उमीद कर रहें कि शांती भंग हो जाएगी तो काश्मीर में जो लोग पत्थर मारते थे सेना के उपर वो तब ऐसा करते थे शांती पूजा करते एक एक फोटी सेवल ले करके जबकि तहीं कुछ नहीं था सिर्फ वो बहुत संख्यक हो गए थे तो एक फोटी सेवल लेके वो सांती की स्थापना कर रहे थे ठीक है अगर शांती भंग होने का डर लग रहा है तो चलिए सांती की स्थापना करते हैं उन्हीं की तरह एक फो सभल में सभुएंद्ग था इंख करता यह होता तो बहुत सारी चीजह यह समीदार्ग में विस्वास करती और उसी भाते ले किसी अग्रें अग्र Сам if डूसरे बूद्दे पर आते हैं जो बहुत बड़े बड़े फिल्म कार तो वि रोध वाले खेमें में हैं वह भर हम सिनेमेटिक लिवर्टी के लिहाज इसे देखें सिनेमेटिक लिवर्टी यह होती है कि फिल्मकार को तक्षों के साथ तोड़ा बहुत छेड़-छाड़ करते की इजाजत होती है तब भी इस फिल्म में भीभस द्रिश्य और हिंसा वाले द्रिश्य इतने दिखाए गए हैं कि तो यह फिल्म आजी से ज़्यादा कट जाती इस पर आपको क्या पैड़ा देखिए मैं आप के ऊपर खैंची क्यों चलाई जाए अभी तक तो यही होता रहता है ना कि हमेशा सथ्य के ऊपर खैंची चलाकर उसमें काट-चाट की गई है आप देखीजिए हिंदुस्तान मे अगर आप यह देखिए तो सेखड़ो हजारों साल से यही चीज है सत्य को सामने नहीं आने मतलब फिल्म को मैं एक साहित का ही वो मान लूँ एक भाग मांग बूल तो यह किवल प्रॉब्लम आज आज के फिल्म से नहीं है यहां कि साहित के साथ भी हजारों साल से बहुत- तो नब्बे में जो घटना हुई थी टीवी मीडिया कैमरा तो उस वक्त भी था लोग गए भी होंगे बहुत लोगों को पता भी चला होगा लेकिन चुकि उस वक्त उन्होंने सत्य नहीं दिखाया उस पे एक कैमरे वाले ने सरकार नहीं सरकार तो बात की बात करिए जो य काि रहे हैं जो विरोधी है कुछ मुट्टिवर लोग वो तक जा रहे हैं कि राजिमी ख़कम होती है इस अ마रा फैल्मी केरियर हो गया कई दो ही जो इन्दस्टी पड़ाना वो सारी दबंगई फिल्म इंडस्टी की जनता ने निकाल दी जो अपने आपको वहां का बॉस समझते से चाहे वो दाउद रहा हो चाहे यहां के एक्टर रहे हो सबकी दबंगई जनता ने निकाल दी इस फिल्म को सफल बना करके तो इसी लिए जो है वो कैची चल लाना मैं तो बोलता हूँ कि इसके साथ साथ ऐसी बहुत सारी चीजें हैं और अंदर की चीजे फिल्म मैंने अभी नहीं देखी है लेकिन इस फिल्म के पार्ट टू और पार्ट थी भी बनने चाहिए वह ऐसे बनने चाहिए वह कौन से राजनेतिक फैक्टर थे किन-किन र रखा तो उनको भी इसमें दिखाना चाहिए ताकि जंदा को यह भी समझ में आए कि यहां की राजनीत किस तरीके से तलती है और राजनीत के कारण इस देश को कितना सफर करना पड़ा है आजादी की जो जितनी भी डाकुमेंट्री है किसी भी डाकुमेंट्री में जिन्ना जुआ दिखाया गया है जिस बीभत रूप में उसने काम किया तो क्यूं नहीं दिखाये अगर हम जानेंगे नहीं तो हम आगे सावभान कैसे रहेंगे फिर एक नया पाकिस्तान बनेगा फिर कोई नया प्रॉब्लम शुरूओ यहां पर आज की डेट में अभी पुछ दो चार-चार महीने पहले ऐसे लोग पड़े हैं जो कि यह बोलगा है आसाम का जो चिकन नेख है नौर्फ इस इसे जुड़ी बात तस्रीमा नस्रीन ने भी आज कही है कि बांगा देश में जो हिंदू पर अ सब्सक्राइचार हुआ और बाकी जोगों को इस पर भी बढ़ना थे हैं बहुत-बहुत धन्यवाद आपका इस भुद्धे पर अपनी बेबाक राय रखने के लिए और कई सारी चीजों को साफ तोर पर उस पर क्लारिटी डालने के लिए और तमाम सारी चीजों को बताने क दूसरे सेग्मेंट पर जो इस्थती बन रही है वैश्वे कस्तर पर रूस और यूक्रेण के बीच लगबख सारे विश्व का यहां तक कि भारत का भी काफी जादा भारत के चर्चाय हो रही है आप खुद इतने जागरुक पत्रकार हैं टीवी प्रस्तोता हैं एक्सपर्ट हैं देख रहे हैं क्या हो रहा आज एक कीसवा दिन है लेकिन जहां तक अमेरिका और उसके साथ के देश ब्लादीवीर पुतिन को विलन बनाने पर तुले हुए हैं और यूक्रेण के आम जंत पर हो रहे रूसी आक्रमण की वज़े से जो परिशानिया हो रही है उसका जिक्र कर रहे हैं वहीं पर वह आर्ठिक प्रतिबंद पत्तव बद से बदतर लगाते जा रहे हैं रूस के उपर जिससे वहां की जंता की हालत फ़राब है इस पर आपको क्या प्रतिए देखें डर्सा वार जो हो रही है हलांकि मैं फेवर नहीं करता हूं दुनिया में वार कहीं नहीं होना चाहिए आपका जो सबसे जन्यून कोश्यान है कि एक से बढ़के एक प्रतिबंद लगाते चले जा रहे हैं और रशिया के उपर कोई फर्क नहीं पढ़ए देखें को हम भी तो उस कंडिशन में रहे हैं आप भी गाओं से निखले हैं हम भी निकले हैं तब वहाँ पर यह बाजार वाध नहीं होता है यह सुधाय नहीं होती तो क्या हम जिन्दगी नहीं जीते थे यह नेशनल प्राइड की बात होती है आपके आर्थिक प्रतिबंद क्या कर पेट भरने के लिए रशिया में चीजे अवलेवेल है वो जिंदगी को निम्नता रस्तर पे जीएंगे आग की तरह उपभोक्ताबाद का वह पहले भी विचारधारा रशिया में पहले नहीं कि वहां कॉमिनिस्ट शासन रहा है वहां क्वालिटी के हिसाब से चीजे होती थी हाँ अगर अमेरिका जैसे देश के उपर आर्थिक प्रतिबंद लग जाए यूरोप पे लग जाए जो उपभोक्ताबाद और वाजारबाद में विलीब करते हैं तो उनकी पूरी एकोनॉमी पूरी ब्यवस्था चुकि पैसे और पूजी पे निर्धारी तरहती है तो वह बहुत तेजी से तूट जाएंगे लेकिन रशिया की पूरी वेवस्था 100% पूजी पे निर्भर नहीं कि वो पूजीवादी देश नहीं है पूजीवादी आइडियोजी नहीं चलती है और दूसरी चीज़ जिसने अपना प्राइम टार्गेट कुछ और बना के रखता है रसिया अगर फूदा है युद में उसने यह सोच के रखा है कि यह सब चीजे होगा दुनिया जानती है कि अमेरिका के यह चीपे हुए हथियार होते है इंडाइरेक्ट अटैक करता है तो प्रतिबंदों के थू करता है तो इसके लिए वो पहले से तैयार है आप एक नहीं के लिए जाता जंदी है चाहे बेसिक सर्वाइबल लेबल पर ही उनको काम क्यून करना पर है जी देखिए एक बात इस पर यह आपने जो बात कहीं बिल्कुल सही बात है कि आर्टिक प्रतिबंद एक तरह से अमेरिका का ब्रम्हास्त्र है उसने इरान पर भी लगाए सूड अमेरिका का बहुत बड़ा सहयोगी होता था लेकिन इसमें जो कारण बताया जा रहा है कि युक्रेन की एक एक सार्वभौम और संप्रभू राष्ट्र पर बिना कारण हमला करना कारण यह इसमें जो रश्यान रश्यान मीडिया है वो यह बता रही है कि सोव्य संग के वि लिगटन में और उस समय तक सोव्य संग एक सुपर पावर था अमेरिका भी कई शेत्रों में उस्ते पीछे था वो दर्ड जो अठारा भागों में सोव्य संग बटा और फिर लादीमीर पुतिन को कि अमेरिका का ये बार बार टालना की जो बातचीत करना चाहते थे सुरक् कर लेना उनको अंसुना करता है तो आप क्या मानते हैं अमेरिका जो कारण बता रहा है कि यह हमला अकारण है या जो ब्रादीमीर पुतिन और रुश्यन मीडिया कह रही है कि अमेरिका ने हमें पिछले 25 साल से अंसुना कर दिया को डाटसब अमेरिका की डिप्लोमेटिक नीत ही होती है मैं बहुता हूं अमेरिका को अगर इतना ही डर है या समवेधना है उक्रेयन और अस्या के वार का तो क्यों नहीं United Nations की सेना भेज देती है क्यों नहीं NATO की सेना भेज देती है लिप सर्विस क्यों प्रवाइड कर रहे हो कीटी साइस क्यों कर रहे हो आर्थिक प्रतिबंद क्यों लगा रहा है अगर आप बोल रहे हैं तो खुल के मैदान में उतरिये और खेलिये तो यह एक डिप्लोमेटिक चाल है अमेरिका और नाटो खुद भी डाइरेक्ट जो है नहीं उतरना चाहती है क्योंकि उनका बहुत बड़ा नुक्सान होगा पहली चीज़ दूसरी चीज़ रही बात आफ कि राशिया यह नहीं चाहता था कि उसका जो है इतनी तेजह से हो अमेरिका एंचिफेंसटेमा मेजून सुछ tardा कि इसी भावना से उत बानाटो और कई देशे को लालस दीघा सौरी यूप्रेन को लालस और आफर दिया कि हम आपको नाटो में बनाएंगे क् essence करने के लिए अपना रसिया को यह चीज गवारा था नहीं कौन आदमी चाहेगा कि उसके विरोधी की मिसाइले आ जाए और आप यह देखे क्यूबा क्यूबन मिसाइल प्रॉब्लम जब आई थी निकिता गुर्शोब वहां पे जब इनके थे निकिता गुर्शोब जब इनक को सपोर्ट करना चाहते हैं माना वताव आपको लग रहा है माना वतावादी सिद्धान्तों का उल्लंगन हो रहा है कि इतनी बड़ी फॉज है इतने मिसाइल साइए उनको हिम्मत है नहीं तो मेरे ख्याल से रशिया को इन्हों ने इग्नोर ही नहीं किया टैंपर भी किया पैंपर करने का मफलब यह है कि लगातार यह देशों को नाटों में मिलाते गए घेरे बंदी करते गए डायरेक्ट इंडायरेक्ट वे में अब जैसे मास डिस्ट्रेक्शन के वेपन या बैलोजिकल वेपन की फैक्ट्री वगरह मिली हुई है यह आरोप हैं तो ठीक है कई कि बार डायरेक्ट वहां पर एक्शन में कोई सरकार नहीं रहती है लेकिन उसको पार्टनर बना करके अपने दुश्मन के खिलाब बहुत तेजी से मजबूत करती है कुछ इसी तरीके की प्रॉबलम आप यह देखिए इसरायल और इरान का चल रहा है इसरायल यह बोलता है कि हम इरान को अटॉमिक पावर नहीं बनने देंगे उनको उससे खत्रा है तो इस तरह के जो है तरह के संखर्ष चलते रहते हैं अगर आप वाकहीं में यूप्रेन को सपोर्ट कर रहे हैं तो लिप सर्विस मत प्रॉइट करिए यूनाइटेड नेशन सापका है नाटो के पूरे देश आपके हैं आपकी खुद बहुत बड़ी हार्मी है सामने आकर के दो दिन में फैसला कर लीजिए वह बात इसमें यह है कि जो इसमें इनोसेंट किड का रोल प्ले कर रहे हैं कि हमारी कोई गलती नहीं है ब्लादीमीर पुतिन ने अकारण ही हमारे उपर हमला कि और उनको हट जाना चाहिए एक विशेशक होने के नाते हम जो यह गढ़ दिया गया है अमेरिका की तरफ से कि यूक्रेन या जलेंस्की बिल्कुल इनोसेंट है और ब्लादीमीर पुतिन एक विलन है इस नेरेटिव से आप कहां तक सहमत है और अगर सहमत नहीं है तो उसके कि आरहें एक यह होता है और इन् decline में इनोसेंट होना इनोसेंस ही सबसे बड़ा nocence है उसके पीचे मैं आपको बता रहा हॉं जब आप रास्ट के अध्यक्ष होते हैं या एक रास्ट को आप कर रहे ना आप समंझ लीजै कि बली का बकरा है हमारे देश के हमारे के तो टुपड़ेग क्योंकि उस वक्त जो अपने रास्ट को लीड कर रहे थे वह बड़े इनॉसेंट थे पहुत इनॉसेंट थे वह इतने इनॉसेंट थे कि जो बोल देता है था उसी में हां मे पहर लिना होशियार हैं लेकिन अफ़स गये हैं तो वह इनोसेंस अपने आपको प्रूफ कर रहे हैं और अब अमेरिका भी क्या घर सामने से लडाई तो लड़ नहीं सकता है तो ग्लोबल कम्यूनिटी में यह बोल रहा है कि यह तो जी बच्चे हैं अगर आप इनोसेंट हो तो आप रा सारी चुनोतियां होती हैं आपको जब आप एक रास्ता ध्यक्च होते हैं और कई बार चुनोतियों से सामना आपको डट के करना होता है और खुल के करना होता है और हार्ड डिसीजन्स लेने पड़ते हैं अगर आप इस चीज के लिए तयार नहीं है तो गदी आपके लिए नहीं है मैं एक चीज़ और बता दो Second World War हुआ था जब जर्मनी ब्रिटेंड की दुलाई कर रहा था तो विस्तन चर्चिल के ठीक पहले जो प्राइम निस्टर था मुझे नाम नहीं याद आ रहा है कोई आयरन या इसमित करके कुछ ऐसे ही था वहां पे वह ऐसा नहीं कि वह कैपेडल नहीं था तैलेंट नहीं था लेकिन वह इन कॉम्पिटेंट था वह इनोसेंस था वह वह दिसीजन नहीं लिए पा रहा था जो विस्तन चर्चिल उस सिचुवेशन के हिसाब से उन्होंने सामने आकर के लिया लड़ना है तो लड़ना है या मारना है अगर अपन संस्का परचिशन सही टाइम पर नहीं ले पाए तो इसका परिडाम आप देखें रश्टा गलत है सही यूद्ध में नुकसान किसको हो रहा है पहले यह देख़िए यॉक्रेन को हो रहा है इस धर्टी पर युद्ध होता है नुकसान वहां पर होता है तो आपने तो अपना दुनिया पर में आपके ऊचल रहा है तो बहुत है थी इसी से जड़ा हुआ यह किस तरफ जा रहा है क्या वर्ट वार्ने की तरफ जब इतनी दो बड़े-बड़े महाशक्तियां आपस में टक्रा रही है एक विरोध कर रही है लेकिन सेना नहीं भेज रही है अमेरिका जैसे तेश्ट और उसके मित्र और एक महादेश युद्ध में डायरेक्ली कूदा हुआ है तो क्या आप पांते हैं कि हम कई देश की सेनाएं एक्टिवली कूद जाएं पहली चीज दूसरी चीज सेकेंड वर्ड वार जब दो महाशक्तियां बनके उभरी रशिया और अमेरिका नाइंटीन फॉर्टी से बन शिप्की से आप मुझे बता दीजे कई बार रशिया और अमेरिका की सेनाएं आमने सा वर्ड वार में और सेकंड वर्ड वार के बाद दो महाशक्तियां कभी भी नहीं टकराएंगी और जब दो महाशक्तियां नहीं टकराएंगी तो वर्ड वार ये कभी भी शुरू होने वाला नहीं है चोटे मोटे देश आएंगे नहीं बीच में यह ऐसे ही चलेगा चाहे द तक का देखें कि यह भी प्रेशर में डाला है कि सीज फायर की आजाए दोनों देशों के तरफ से ना इना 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 अमेरिका तरह नहीं कि बाती नहीं हो रही है। बोलें कि हम आपको हत्यार देते हैं और लडाई लेड़ो इतनी शांती पुसंती तो सबसे पहले सीज फायर के लिए करना चाहिए थारा इस सीज फायर का शब्द तो मैंने दुनिया के किसी नेताक के मुझ से सुना नहीं चाहे नाटो चाहे अमेरिका हो तो यह युद कहीं और यह जा रहा है और युद का परिणाम यह होगा मुझे यह लगता है कि रसिया जो चाहता है वह वह मनवाके करेगा अमेरिका व्गरए की हिम्मत नहीं है यह आने की यह रशिया भी डाइन्या टक परिकल करेगा नहीं पर तबढ़र के लोग बीच में इखर सखते हैं त सुबह से शुरू हो जाएगी वर्ड वार इतने जल्दी नहीं होगा लोगों को रसिया की ताकत पता है कि वर्ड वार होने पे और वर्स्ट केस से नेरियों जाता है तो क्या होगा जी जी बिल्कुल सही जैसे कि अमेरिका में रूसी मामलों की सबसे बड़ी जानकार है फियो अपने इस्टन फ्लैंक से वह अमेरिका पर न्यूक्लियर अटैक भी कर सकता है बहुत बहुत धन्यवाद आपका दोड़ने के लिए आगे धन्यवाद झाल